हेलो गाईज असलाम अलेकुम मैं हूँ आपका होस्ट अबास आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप सब लोगों को बताने वाला हूँ कि आप किसी भी MP3 सौंग में अपनी पिक्चर किस तरह से लगा सकते हों बास गात आप कोई भी सौंग सुन रहे हों तो उसमें एक पिक्चर लगी होती है आप अपनी पिक्चर किसी भी सौंग में अड़ कर सकते हैं तो बीना टाइम वेस्ट के हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो में मैं आप लोगों को बताता हूँ कि यह आप कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और गंटी के निशान को प्रेस करके मेरे चैनल के मिम्बर बन जाए हाँ तो जैसा कि आप सब लोग को पता है सबसे पहले आपने प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहां पे आपने सर्च क तो आप इसे इंस्टॉल करने नहीं है मैंने इंस्टॉल के हुआ है फाइफ मिलियन इसके डाउनलोड रहे हैं और रेटिंग भी काफी अच्छी है तो मैं इसे अभी ओपन करके दिखा देता हूँ यह मैंने इसे ओपन कर लिया है ओपन करने के बाद आपकी गैलरी में जि सेलेक्ट कर लेता हूं सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ ऑप्शन आ गए हैं तो तीसरे नमर पे जो ऑप्शन है चूज इमज तो आपने इस पर क्लिक करना है मैंने क्लिक कर दिया है चूज इमज पर क्लिक करने के बाद आपके सामने तो यहां पर मैंने अबास लिख दिया है तो लिखने के बाद दूसरे नमर पर आपने लिखना है अपना नाम और उसके बाद आपने कर लेना है सेव तो यह मैंने कर दिया है सेव और यह सेविंग हो रही है create करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मैंने जो अभी सॉंग चलाया है यहां पे मेरी पिक लगी हुई है तो अभी मैंने माइक लगाया हुआ है तो इसलिए यह सॉंग यूज आवाज नहीं आरी इसकी तो आप देख सकते हैं आपको अपनी पिक्चर इसी तरीकिके से लगा सकते हैं पिक्चर लगाने के बाद आपने नाम ज़रूर लखना है तो उसी के बाद यह आपकी प्रिक और आपका मिजिक अपकी मिजिक ग cabin में सेव होगा तो उमईद है कि आपको वीडियो पसंद आए होगी अगर वीडियो अपसंद आगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंटे में बताएं कि वीडियो कैसे लगी हो के लाफिज मिलते हैं वीडियो में